नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्यामवीर सिंह और इस समय आप देख रहे हैं हमारा चैनल Jaisalmer Ki Galiyan। दोस्तों, कांग्रेस का ये इतिहास रहा है, जब से चुनाव भारत में स्टार्ट हुए हैं, शायद इस पार्टी में एक ही परिवार का प्रधानमंत्री बनता आया है। कभी-कभार उपलब्ध नहीं था, तब ऐसी स्थितियां ज़रूर आईं कि कोई दूसरा प्रधानमंत्री बना हो, लेकिन जब भी इस परिवार में कोई ऐसा उम्मीदवार था जो प्रधानमंत्री बनने लायक था, तो उसी परिवार का प्रधानमंत्री बनता आया है। इसका जो अध्यक्ष होता है कांग्रेस का, वो भी एक ही परिवार से बनता आया है। तो आज मैं इनकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे देश में कहने को तो लोकतंत्र है। अब जब कांग्रेस को हमें वोट करना है, हमें पता है कि हम कांग्रेस को वोट देंगे तो यही बनना है, कांग्रेस के कोई परिवार से ही प्राइम मिनिस्टर बनेगा। तो अगर हमें ऐसे परिवारवाद को ही चलाना था तो पुराने रजवाड़े ही क्या बुरे थे जो खानदानी उनका राज्य चलता आता था, और अंग्रेज ही क्या बुरे थे, तो चुनाव की ज़रूरत कहाँ थी। तो चुनाव तो एक खानापूर्ति बन करके रह गया है। तो देखिए दोस्तों, अभी हमारे देश में लोग पढ़ लिख गए, ज़्यादा समझदार हो गए, तो अब सरकारें बदलने भी लगी हैं। उनको पता है कि हमारे देश में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, महान लोग हैं, पढ़े लिखे होशियार हैं, जो इस देश को चला सकते हैं। कांग्रेस ने इस देश को इतना बड़ा धोखा दिया है। देखिए, ये गरीबी हटाते रहे हमेशा और गरीबी आज तक हटी नहीं। गरीबियों के नाम पर वोट लेते रहे और देश को लूटते रहे, हर तरह से अपना भला करते रहे, लेकिन गरीबों की तरफ इन्होंने कभी कोई ठीक से ध्यान नहीं दिया है और गरीब बने रहे। इन्होंने वो अंग्रेज़ों वाली पॉलिसी थी वही अपना के रखी कि अगर इस देश का युवा पढ़ लिख जाएगा तो शायद उसको किसी भी पार्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इंडिपेंडेंट हो जाएगा, वो अपने दिमाग के हिसाब से वोट करेगा। तो कांग्रेस का भी वही रहा जो अंग्रेज़ों का था कि हिंदुस्तान के लोगों को ना तो ज़्यादा पढ़ा लिखा होना चाहिए और ना ज़्यादा अमीर। अगर ये अमीर बन गए या ज़्यादा पढ़ लिख गए तो हमारी पार्टी को ये कभी वोट नहीं करेंगे। कि कांग्रेस में अभी तक कोई भी ऐसा प्राइम मिनिस्टर रहा ही नहीं है जो इस देश का कल्याण कर सकता हो। अगर हम बात करें जवाहरलाल नेहरू की, तो देखिए कितने हमारे प्रधानमंत्री को एक दूरदर्शी होना चाहिए, लेकिन वो कैसे थे जवाहरलाल कि हमारी आर्मी को उन्होंने बिल्कुल ही बैकफुट पर लाके पटक दिया था। ना तो उनके पास हथियार थे, हमारा देश इतना कमज़ोर हो गया था कि चाइना ने उन्नीस सौ बासठ में भारत को बुरी तरह से हरा दिया था। ऐसा कहा जाता है कि जब चाइना ने आक्रमण किया तो हमारे सिपाहियों के पास पहनने को कपड़े नहीं थे, जूते नहीं थे, और वहाँ पहाड़ों पर जहाँ बर्फ़ जमी रहती है वहाँ पर माइनस डिग्री टेम्परेचर रहता है बिना जूतों के। क्या आदमी सिपाही एक हिम्मत होती है, योद्धा होता है, अगर उसके पास हथियार ही नहीं होंगे तो युद्ध कैसे करेगा? तो बंदूक के हथियार तो थे ही नहीं उनके पास। ये हमारे देश की हालत कर दी थी, ऐसी उनकी अदूरदर्शिता थी। अभी हाल में जो राफेल सौदा हो रहा है उसमें भी कांग्रेस की अदूरदर्शिता दिखाई दे रही है। देखिए, राफेल अगर विमान भारत में नहीं आएगा, खुदा न करे अचानक चाइना है, pakistan है, कभी अटैक हो जाए तो हमारे देश की स्थिति आज ऐसी नहीं है कि उनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के जो विमान है उनका मुकाबला कर सकें हम। 1971 का युद्ध हुआ था, 65 का युद्ध हुआ था, तब भी ऐसी स्थिति बनी थी। 65 के युद्ध में pakistan के पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के अमेरिकन हथियार थे, चाहे सेवर जेट हो और चाहे एफ एटी सिक्स हो। और हमारे पास क्या थे, पुराने डेकोटा विमान जो रात को उड़ान ही नहीं भर सकते थे। फिर भी हमारे सिपाहियों ने इतना बड़ा मुकाबला किया था कि उनके दुनिया के सबसे बेहतरीन फाइटरों को धूल चटा के रख दी थी। तो कांग्रेस ने कभी भी देश को मजबूत बनाने की कोशिश नहीं की है, दूरदर्शिता नहीं दिखाई है उनके लीडरों ने। अभी हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, उनका लक्ष्य ये है कि सबसे पहले हम अपने देश को इतना मजबूत कर दें कि दुनिया का कोई देश हमारे देश की तरफ आंख उठाकर नहीं देखे। इतना तो तय है दोस्तों कि जब तक हम मजबूत नहीं होंगे तब तक हमको कोई सलाम नहीं करेगा। एक कहावत भी है कि भय बिन प्रीत नहीं होती है। हमारा भय होगा तो दुनिया हमारे कदमों में पड़ी होगी, दुनिया से बहुत सारा निवेश आएगा, यहाँ कंपनियाँ आएंगी। अगर हमारा देश कमज़ोर होगा तो कोई भी निवेश नहीं आएगा, क्योंकि स्थायित्व तो नहीं आएगा। मेरे को अजीत डोभाल की एक बात उन्होंने कही थी, बड़ी अच्छी लगी, आज वो मेरे दिल में उतर गई कि इतिहास हमेशा शक्ति का साथ देता है। अगर ऐसा नहीं होता तो हमारे देश में बड़े-बड़े लोग हुए हैं, चाहे महाराणा प्रताप, संग्राम सिंह, दिल्ली के अंदर उनके नाम पर एक रोड नहीं है, और जो शक्तिशाली थे लुटेरे मुगल, उनके नाम पर अनेक रोडें हैं, चाहे औरंगजेब, औरंगजेब रोड हो, अकबर रोड हो, हुमायूं रोड हो। तो ऐसे उन्होंने कहा है कि इतिहास भी उन्हीं लोगों को याद रखता है जो शक्तिशाली रहे हों। अगर हमारे देश को समृद्ध बनना है, शक्तिशाली बनना है, दुनिया को झुकाना है, तो हमें गरीबी हटाओ का नारा नहीं देना है। सबसे पहले अपने देश को शक्तिशाली बनाना है। गरीबी समृद्धि तो अपने आप दौड़ कर चली आएगी। तो कहते हैं शक्ति का सब साथ देते हैं, और हमारा देश जिस दिन समृद्धशाली दुनिया में नंबर वन शक्तिशाली बन गया तो दुनिया से इतना निवेश आएगा, इतनी नौकरियां पैदा होंगी कि यहाँ की गरीबी और यहाँ के लोग समृद्धशाली बन जाएंगे। तो लोगों को, हमारे हिंदुस्तानी भाइयों को सोचना होगा कि हमें ऐसी सरकार चाहिए जो उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने हमारे देश का हाल किया था। अदूरदर्शी चाहिए या दूरदर्शी सरकार चाहिए, ये आप सोच कर ही, अभी वोट आ रहे हैं, दो हज़ार उन्नीस दूर है, अभी विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, तो अभी हमारे देश में ऐसे बहुत सारे नेता हैं जो इस देश को बहुत ही आगे ले जा सकते हैं, दूरदर्शी नेता हैं, उनको चुनिए, उनको वोट करिए, मेरा यही कहना है। और फिर आपका देश है, मर्जी तो आपकी चलेगी, लोकतंत्र है, जिस लोकतंत्र को ज़्यादा लोग सपोर्ट करेंगे वही रहेगा, चाहे अच्छा हो बुरा हो। अब फैसला आपके हाथ में है, देश को अच्छा बनाना है या बुरा बनाना है, क्योंकि रहना हमको इसी देश में है, बुरी कंडीशन में रहना, अच्छी कंडीशन में रहना, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। नमस्कार।